नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh nishad, आप देख रहे हैं मेरा SKN perfect view channel। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, चाहे जितनी लाइट यूज करो और बिल आएगा जीरो परसेंट। तो इसके बारे में मैं चर्चा करना चाहता हूँ और आपको ये जानकारी पहुँचे इसके लिए मेरा प्रयास है कि जो आपने यूट्यूब में काफ़ी वीडियो देखा होगा, मैंने भी देखा है, काफ़ी सर्च करने के बाद ऐसे वीडियो मिल रहे हैं कि एक रुपये का सिक्का लाइए और उससे मीटर बंद हो जाएगा और उसकी रीडिंग कम आएगी। और काफ़ी वीडियो ऐसे हैं, रिमोट द्वारा बंद कर देंगे, रिमोट से रीडिंग कम हो जाएगी। कम करने के तरीके बहुत सारे यूट्यूबर बता रहे हैं। मैंने वीडियो देखने के बाद मुझे ऐसा लगा कि जो फ्रॉड वीडियो उसके बारे में कुछ जानकारी हमारे जो सब्सक्राइबर उनको पहुंचनी चाहिए, तो इसलिए मैंने ये वीडियो शूट किया है। मेरा पर्पज़ यही था कि इसमें जो राइट जानकारी है वो मैं बताना चाहूँगा आपको कि जो ये लोग बता रहे हैं यूट्यूबर की वीडियो में कि एक रुपये का सिक्के से वो मीटर को लाख हो जाएगा, मैग्नेट लाइए, मैग्नेट से भी लाख हो जाएगा और रीडिंग आगे नहीं बढ़ेगी, रीडिंग उतने पे रहेगी, आप कितने भी लाइट यूज करिए उसका कोई बिल आगे नहीं आएगा, रीडिंग एक्स्ट्रा नहीं होगी आपको, पर्याप्त बार रीडिंग आएगी और एक्स्ट्रा भी बिल नहीं होगा, ज़्यादा बिल नहीं आएगा आपको। ऐसे ऐसे वो लोग वीडियो बनाकर आपको दिखा रहे हैं, तो उसी के बारे में मैं चर्चा करना चाहूँगा। कुछ वीडियो में ऐसा भी है कि उसमें कुछ वायर लगा देना, वायर लगाने से वो जो रीडिंग है वो रुक जाती है। पर मेरा कहने का मकसद ये है और इसीलिए मैंने वीडियो बनाया है कि इसकी सही जानकारी आपको मिल सके। तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा आपको कि यदि आपने पहले जो मीटर थे, डिजिटल के पहले जो मीटर चल रहे थे, उसमें क्या नियम था कि आपने कभी साइकिल देखी होगी, साइकिल में जो फ्लाई व्हील लगा होता है, जो पहिए को चलाता है पीछे वाले को, वो फ्लाई व्हील होता है जो चैन के अंदर लगा रहता है चक्का, वो फ्लाई व्हील की तरह जो हमारे मीटर में रहता है, जो बिजली मीटर है, उसी की तरह उसमें भी वो सिस्टम रहता है कि फ्लाई व्हील आगे की ओर ही घूमेगा, पीछे की ओर नहीं घूमेगा। जैसा फ्लाई व्हील में रहता है एक तरफ ही घूमेगा, आगे पीछे होगा तो एक तरफ घूमेगा, एक तरफ नहीं घूमेगा। इसी तरह से फ्लाई व्हील की तरह हमारा पहले जो मीटर था, पुराना ओल्ड मीटर जो थे, उसी तरह का सिस्टम उसमें लगा हुआ है। लगा होने के बावजूद भी उसमें कुछ ऐसे पार्ट्स लगे हुए हैं कि वहाँ पे वो रिवर्स का ऑप्शन है ही नहीं, रिवर्स नहीं होगा, होगा तो आगे होगा, रिवर्स का कोई आप मीटर तोड़ डालेंगे, फोड़ डालेंगे, जो भी करेंगे वो पीछे नहीं होगा, आगे होना है उसको निश्चित है। और जो अभी हमारे डिजिटल मीटर आए हुए हैं, डिजिटल मीटर की बात करें हम कि जो डिजिटल मीटरों में है, तो डिजिटल मीटर में एक्चुअली जो अभी सिस्टम चला है, कि हमारी डिस्प्ले डिस्प्ले भी ख़राब हो जाएगी, हमारा मीटर जल जाएगा, हमारा मीटर टूट जाएगा। इसके बाद भी जो विद्युत विभाग है वो अपनी रीडिंग उस पर निकाल लेता है। हम क्या सोचते हैं कि हमारा मीटर जल गया है तो हम इससे रीडिंग से मुक्त हो गए या फिर हमारा बिल अब नहीं आएगा। इसके बाद यदि मीटर ख़राब हो गया, रीडिंग जल गई है, मीटर टूट गया, तो भी उसकी जो उसमें स्टोरेज है वो निकाला जाएगा। उसमें निकलता है, सिस्टम में पूरा जब डालते हैं लोग निकल जाता है। डिस्प्ले जल गई है, नई डिस्प्ले डालेंगे वापस, वो जो अब स्टोर उसमें एक स्टोरेज जो मेमोरी है, जैसे आपके अंदर फ़ोन स्टोरेज रहता है, आपने देखा होगा, आप सभी लोग फ़ोन रखते हैं कि मेमोरी एक जो एक्सटर्नल स्टोरेज रहता है वो तो अलग है, हम लोग जो मेमोरी डालते हैं इसके बावजूद भी हमारे फ़ोन स्टोरेज मेमोरी रहती है। यदि हमारा फ़ोन टूट गया, फूट गया, तो भी उसका स्टोरेज वो वर्क करता रहता है। वो स्टोरेज निकाल के दूसरे में चेक कर सकते हैं हमारे स्टोरेज में क्या है। इसी तरह हमारे मीटर में भी एक सिस्टम ऐसे लगी हुई है कि हमारे मीटर ख़राब हो जाने के बाद भी वो हमारा पूरा डेटा सेव रखता है, टूटने के बाद भी सेव रखता है, जलने के बाद भी सेव रखता है। तो दोस्तों, मेरा समझाने का यही विषय है कि आप इनकी जो गलत फ्रॉड वीडियो हो उन पर मत जाइए और ऐसे प्रयास कभी मीटर पे मत करना कि जिससे वो मीटर आपका जले और बल जाए। तो इसमें क्या होता है कि आप इसमें लालच दे के, आप वीडियो में लालच देखा कि हम एक मैग्नेट लगा देंगे तो मीटर हमारा रुक जाएगा, ऐसा कहीं भी नहीं है ना ऐसा ही होगा। उसके अंदर जो सिस्टम लगा हुआ है, सीटी लगी हुई है, सीटी सप्लाई करती है जो, तो उसमें हमारा जो स्टोरेज लगा है उसके अंदर सप्लाई करती है। सीटी से जितना ही पावर निकलता है वो स्टोरेज में जाता है। स्टोरेज वो उसको एक कंट्रा स्टोर करता है, चेक करता है पूरा, उसका बाद सेव करता है, अंदर जो डिजिटल मीटर है उसके अंदर सेव करता है। सेव करने के बाद ही डिस्प्ले में आपको ओपन दिखता है और हमारे घर के जो आउटपुट है वो देता है। तो उसमें ऐसा कुछ है नहीं है जो कि मैग्नेट हमारा लगा के उसको मीटर का रोक ले, क्योंकि उसमें जो सिस्टम है वो सब स्टोरेज द्वारा वो इलेक्ट्रिक सिस्टम है, डिजिटल है। अब डिजिटल कहें तो कैसे हम बैक करेंगे उसको? डिजिटल मीटर भी बैक नहीं होगा। आप कोई भी प्रयास करिए कि रिमोट से, कुछ वीडियो में है रिमोट दिखाते हैं कि रिमोट से हम इसको बैक कर देंगे, एक हज़ार रीडिंग उसको पाँच सौ कर देंगे, ऐसा कहीं भी कुछ नहीं है। गलत कन्फ्यूजन वीडियो मत जाइए आप और उस पर ध्यान इस इग्नोर करके चलिए, नहीं आप उनके लालच में आके अपना मीटर खोलेंगे, खोल के शॉर्ट सर्किट होगा, मीटर आपका ख़राब होगा। तो पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये आपको भुगतान, इस समय जो मीटर चार्जेस हैं पंद्रह सौ रुपये से लेकर दो हज़ार रुपये तक खर्चा आता है उसमें, वो आपको भुगतान करना होगा। इसीलिए मेरा दोस्तों आपसे मैं एक निवेदन है कि आप मीटर पे ज़्यादा छेड़खानी मत करना और ये सब गलत फ्रॉड वीडियो हैं, क्योंकि आज का जो डिजिटल मीटर है, मैं बताना चाहूँगा कि जो डिजिटल मीटर है उसमें सिस्टम कैसा है। जिस तरह आप यूट्यूब चलाते हैं, आप सब व्यक्ति जो भी है आज के डेट में यूट्यूब तो सभी लोग यूज करते होंगे, यूट्यूब व्हाट्सअप सभी यूज करते हैं। यूट्यूब में जिस तरह से यूट्यूबर अपना वीडियो अपलोड करता है, तो अपलोड करने के बाद उसको कोई डिलीट नहीं कर सकता है। आप समझ लीजिए मेरी बात को। यदि ये वीडियो अपलोड हुआ यूट्यूब में तो इसको कोई डिलीट नहीं कर पाएगा। सिर्फ डिलीट करेगा तो वो यूट्यूब कंपनी ही डिलीट करेगी, इसके अलावा कोई डिलीट नहीं कर सकता उसको। यदि जो उपयोग है वो कर सकता है, ये कंपनी कर सकती है, दूसरा बीच का कोई भी उसको डिलीट नहीं कर सकता है। उस तरह की यूट्यूब की तरह ही जो यूट्यूब में वीडियो आप देखते हैं उसी तरह का ही ये डिजिटल मीटर है, जो एक बार स्टोर हो गया उसको कोई डिलीट नहीं कर सकता है। वो सिर्फ करेगा तो हमारा विभाग, जो विद्युत विभाग होगा, वही उसको कुछ भी करेगा, कम करना ज़्यादा करना जो भी, मगर स्टोर हमारा रहता है। जलने बरने सारे चीज़ होने के बाद, टूटने फूटने के बाद भी हमारा मीटर, वो हमारा जो स्टोर है वो बना ही रहता है। तो ऐसे प्रयासों से हमेशा दूर रहें और बस लोड बचाना है दोस्तों। तो इसमें कोई ऐसी गुंजाइश नहीं है कि आपका मीटर से लोड बचेगा, कि आप सिक्का लगाने के बाद बचेगा, कि मैग्नेट लगाने के बाद बचेगा। आप जो घर में उपयोग कर रहे हैं सप्लाई, जो विद्युत उपयोग कर रहे हैं, उसमें ही आप बचाव कर सकते हैं। लाइट का कम उपयोग करना, आप कम जलाइए, जहाँ पे ज़रूरत लगती है वो जलाइए, आपका मीटर वो बिल कम आएगा, रीडिंग कम चलेगी, मीटर उपयोग कम होगा तो कम अवश्य आएगी। और कोई दूसरा उपाय नहीं कम करने के लिए, बस यही मात्र एक उपाय है कि आप उपयोग करोगे उसी तरह की आपकी रीडिंग बिल होगा। बाकी यदि आपको ऐसे डाउटफुल जाता है कि हमारा ये मीटर गड़बड़ है, कुछ हमारा ज़्यादा बिल आ रहा है, तो आप जो भी आपका रीडर आता है, जो रीडिंग निकालने आता है विद्युत का, उससे आप संपर्क करिए, वो आपको सारी जानकारी मीटर के बारे में बताएगा। तो गलत होगा तो आपको उसको सलाह देगा और उसको सही कराने के प्रयास भी करेगा। आप उसको अपना जो ये प्रॉब्लम है वो अपना बताना, वो सॉल्व होगा, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं रहती, मीटर में कुछ खामी आती। मगर ऐसे प्रयासों पे नज़र मत डालना कि हमारा मीटर हम लाइट कितना भी यूज करें, जैसे हमने थंबनेल में लगा दिया है कि चाहे जितना लाइट यूज करिए तो आपका बिल जीरो परसेंट आएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। मेरा सिर्फ मकसद ये था कि जो यूट्यूब में फ्रॉड वीडियो बन रहे हैं उनको बताने के लिए आपको कि इन फ्रॉड वीडियो में इग्नोर करके चलिए, ऐसा कुछ भी नहीं है मीटर के अंदर, ना ऐसा कोई सिस्टम है, ना कोई रास्ता है कि जिससे मीटर पीछे आ जाए। पीछे नहीं आएगा, बैक नहीं होगा, जंप मारेगा, ऊपर जा सकता है, नीचे नहीं आएगा। नीचे आने का एक ही कारण है, नीचे कब आएगा? जब आपका मीटर खराब होगा। कभी भी खराब हो सकता है, इलेक्ट्रिक सिस्टम है ये तो डिजिटल में ख़राब होने के चांसेस हैं। ख़राब होगा तो बैक मार सकता है, पर बैक मारने से आपकी स्टोरेज ख़त्म नहीं होती है, आप समझ लीजिए। यदि बैक भी मीटर मार रहा है तो आपका स्टोर है उसके अंदर, उसने जो कंपनी बना के दे रही मीटर, तो इस तरह का सिस्टम बनाया हुआ है कि वो पचासों साल तक चलता रहेगा, उसके अंदर स्टोर वो बना रहेगा और उसकी मेमोरी फुल नहीं होगी।
तो दोस्तों, मेरा समझाने का मतलब यही है, बस ध्यान रखिए, अपना ख्याल रखिए, लाइट का उपयोग सही से करिए जिससे आपका विद्युत बिल सही आ सके और बाकी कोई रास्ता नहीं है इसके अंदर मीटर में। ये सब गलत वीडियोज हैं, इनको आप इग्नोर करिए। ऐसे वीडियो देखिए ज़रूर, आप देखेंगे नहीं तो मालूम गलत और सही कैसे मालूम पड़ेगा, मगर इनको इग्नोर करके चलिए। ऐसे प्रयासों मत करना कि हमारे मीटर खोल के बैठ जाएंगे हम और ये प्रयास करें। प्रयास करने से आपको नुकसान सिवा और कुछ नहीं है, लॉस होगा, जब भी होगा तो लॉस होगा। फ़ायदे के रास्ते सिर्फ वही है कि सही समय पे सही अपनी लाइट उपयोग करो घर का, उससे बिजली बिल कम हो सकता है। बाकी मैं Santosh nishad, आप देख रहे हैं मेरा SKN perfect view channel. बने रहिए। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए, जिससे ये जानकारी हमारी अन्य जगह पहुंच सके और दूसरे को भी ये जानकारी मिल सके। मैं Santosh nishad, धन्यवाद।